कि अखलो फ्रेंड घृट मॉनिंग कैसे हैं आप सब दोस्तों टीक होंगे आफ सब जानते हैं रोजाना हम एक टॉपिक पर बात करेंगे वह है मैथि दाना अप मैथि दाने के बारे में जरूर जानते होंगे इसे मैथि का भी मेथी का इस्तेमाल हर घर में होता है क्या आप जानते हैं मेथी अपयोग एक ओशिधी के रूप में किया जाता है कहते हैं हर वो चीज जिसका स्वाद थोड़ा सा करभ़ होता है और जीप को पसंद नहीं आता है वो हमारी सहत के लिए काफी फाइदे मन होती है जैसे कि करेला नीम आदी इन्हीं मेंसे एक है मेथी दाना मेथी हर घर में बड़े आसानी से मिलने वाला मसाला है जिसका इस्तेमाल खाने में स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है लेकिन आपको बता दें कि मेथी कोई मामूली मसाला नहीं है बलकि ओशनियर गुरों और धेल सारे न्यूट्रीशन से भरपूर होती है मेथी दाना किन-किन चीज़ों में फायदा दे सकता है देखे चलिए बात कर लेते हैं जर्णो करें से अज़र करता हैं मेथी का सेवन करने से शरीर में होने वाले कि तरह के दज से राहत मिलती है बार बार भुप लगने की समस्या भी तूर होती है एंटि औक्सिडेन्ट और एंटी इंफ्लामेटरी से भर्भूर होता है और मेथी शरीव के लिए बहत फाइदे बन होती है दोस्तो वैसे तो आप मेथी को पाउर्डर बनाकर भी यूज़ कर सकते हैं और भी तरीके हैं जैसे की मेथी की चाहे बना सकते हैं नंकुरित करके खा सकते हैं या फिक शहेद के साथ सीधे भी खा सकते हैं बालों का जड़ने में फाइदे बन मेथी के फाइदे से बालों का जड़ना रोग जाता है एक से दो चमच मेथी के दानों को रात भर के लिए भ्यूगो दीजिए इसे सुबह पीस कर बालों की जड़ों में लगाईए और एक घंटे बाद बालों की जो चड़े हैं उन्हें दो लीजिए एक सब्ता में दो से तीर मार बालों का घरता हो जाता है मैथी के सेवन से हिर्दे रोग में लाब एंटी अकसिलेंड के गारण मेथी हिर्दे रोग के लिए लाबकारी है यह रख संचान को सहीह रखता है मेथी में गुरल शीर फाइबर होता है जो हिर्दे रोग की खत्रे को गटता था है हिर्दे को उस्वास रखने के लिए मेथी के 10 से 15 मिली काड़े में शहद मिलाकर के पीजिये इससे आपको बहुत जादा लाग मिलेगा मेथी के बीच कब्स दूर करने में काफी लाबकारी होता है मेथी चन सूर कलोंजी और अजवायन का रोजाना सेवन करें इससे गेस संबंदी रोग पेट में दर्द रोग की कमी पेट का पूलना पेट दल उल्टी आने से परिशान रहते हैं तो आप मेथी के बीचों का पाउडर बना कर सेवन कर दीजिये इससे उल्टी बन हो जाती है बलडशुगर को नियंतृत करता है मेथी का नियमिच सेवन करने से खून में चीनी की मादरा नियंतृत रहती है एक चमच मेथी के दानों का बना लिए और सुबा खाली पेट गुन्गुने पानी के साथ इसके अलावा आप मेथी के दानों को रोजाना रात में भीगो कर रंग दीजिए और सुबा खाई और उपर से मेथी दाने का पानी भी पील जेए इससे आपको काफी फायदा होगा दोस्तों मेथी का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं देखें मेथी के दानों का काड़ा अगर आप बनाते हैं तो दस से बिस मिलेलेटर उसका इस्तेमाल कर सकते हैं मेथी के दानों अगर आप काड़र का यूज़ कर रहे हैं तो एक से दो ग्राम की मातरा में आप ले सकते हैं दोस्त करता है दोस्तों के बार इसे खाने से पिर संबंदी समस्यां भी हो जाते हैं जैसे गेंज बनना खट्टी टकारों का आना आधी इससे बचने के लिए इसके मात्रा का विश्य ध्यान रखें और अगर यह आपको सूर्ट नहीं कर रहा हो तो आप इसका सेवन ना करें के बार म सूजा ने दर जैसी समस्या हो सकते हैं धियां की दैना के जो ताइसी जू गरम हो members09 पेशामस्या या फिर फर राना आTr इसलिए इस समस्या से बचने के लिए आप इसका प्रियुक्सू समझ करें गरवर्दी महिलाओं को इसका सेवन सावधानी से करना चाहिए यदि आप इसका दिक मातरा में सेवन कहते हैं तो 100% आपको इससे नुकसान होगा इसलिए आपको इसका सीमित मातरा में ही इस्तमाल करना चाहिए तोस्तों कुछ भी अगर हम ओश दी है या कोई भी अगर हम चीज ले रहे हैं या दवाई और अगर हम इस्तमाल करते हैं तो सीमित मातरा में ही उसका यूज़ करना चाहिए आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें जादा से जादा शेयर करें अपना फीड़्बेग भी आप हमसे शेयर कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सबस्क्राइब करें वेल आइकन को प्रेजिस से कहरें एक न्यों झाल